नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल Tech Amplify में। दोस्तों फिर से एक और मस्त सा Gaming Smartphone का जो मैं रिव्यू लेकर आ गया हूँ। इस वीडियो को आपको जरूर से एंड तक देखना चाहिए यदि आप भी एक गेमिंग लवर हो और कोई एक ऐसा स्मार्टफोन ढूंढ रहे हो जो कि एक मिड रेंज हो चाहे फिर फ्लैगशिप उसे कह सकते हैं, मतलब 50 से 60 70 हज़ार रुपये के बीच के एक स्मार्टफोन ढूंढ रहे हो जिसमें आप बेस्ट गेमिंग फीचर देख सको और best of the best gaming कर सको, तो ये वीडियो जरूर से आपके लिए है। इस वीडियो को जरूर से एंड तक देखना। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ एक ऐसे स्मार्टफोन के बारे में जो ओनली ऑन गेमिंग के लिए ही बना है। काफ़ी अच्छी गेमिंग कर सकते हो, आसूस जैसे स्मार्टफोन को भी उसने पछाड़ दिया है। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट में मैं आपको बता दूं, यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, बेल आइकन को भी ऑल पर क्लिक कर लेना और वीडियो आगे चल के थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो वीडियो को एक लाइक तो दे ही देना। चलिए दोस्तों आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इस स्मार्टफोन का नाम है Z T E Nubia Red Magic 6। ये स्मार्टफोन का नाम है, आप समझ ही गए होंगे, काफ़ी अच्छा सा भी नाम लग रहा है। अब बात करते हैं सबसे पहले इसकी बिल्ड क्वालिटी की। तो बैक फ्रंट में आपको ग्लास देखने को मिलता है, यानी कि बैक में भी ग्लास है, फ्रंट में भी ग्लास है। और आपको जो साइड का मेटेरियल जो फ्रेम है वो आपको एल्यूमिनियम का फ्रेम देखने को मिलता है और बिल्ट इन कूलिंग सिस्टम भी आपको इसी स्मार्टफोन में देखने को मिलता है। अब बात करते हैं इसकी डिस्प्ले की। तो डिस्प्ले आपको 6.8 इंच की एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलती है, जिसमें आपको 1 बिलियन कलर्स ओएस देखने को मिलता है और इसमें आपको 165 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट पैनल भी देखने को मिलता है, जो कि अब तक मार्केट में ऐसा एक भी स्मार्टफोन नहीं है जिसमें आपको 165 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट वाला पैनल देखने को मिल रहा है। अब बात करते हैं इसके गेमिंग प्रोसेसर की। तो इसमें आपको Qualcomm Snapdragon triple eight gaming processor देखने को मिलता है, जो कि क्वालकॉम का सबसे बेस्ट एंड बीस्ट प्रोसेसर है, जो हर कोई गेम को ईजिली हैंडल कर लेता है। अब यदि हम इसके कैमरा वगैरह की बात करें तो आपको बैक में triple rear back camera setup देखने को मिलता है, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं कितनी अच्छी इसकी बैक की लुकिंग आपको देखने को मिल रही है। तो सबसे पहले बात करते हैं इसके फर्स्ट कैमरे की। तो फर्स्ट कैमरा आपको इसमें 64 मेगापिक्सल का देखने को मिलता है, दूसरा कैमरा आपको 8 मेगापिक्सल का, तीसरा कैमरा 2 मेगापिक्सल का देखने को मिलता है। इससे आप 8K 30 FPS पर ईजिली रिकॉर्डिंग कर पाओगे। फ्रंट कैमरा मुझे थोड़ा सा कम लगा, थोड़ा सा मतलब अच्छा लगा लेकिन ज़्यादा अच्छा नहीं लगा, जिसमें आपको 8 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा देखने को मिल रहा है। साथ ही साथ आप इसे फुल एच डी रिकॉर्डिंग कर पाओगे। अगर इसे थोड़ा सा इंप्रूव किया जा सकता था तो ये स्मार्टफोन और ज़्यादा अट्रैक्टिव बन जाता। अब बात करते हैं इसके बैटरी एंड चार्जर की। तो आपको इसमें पाँच हज़ार पचास एम एच की बैटरी देखने को मिलती है, जो काफ़ी बड़ी बैटरी है। और चार्जर की बात करें तो आपको इसमें 66 वॉट का फास्ट चार्जर देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी अच्छा चार्जर है। अब यदि इसके हम वेरिएंट्स की बात करें तो कौन-कौन से वेरिएंट में आपको ये स्मार्टफोन देखने को मिलता है। तो सबसे पहले वेरिएंट की बात करें तो पहला वेरिएंट आता है इसमें आठ जी बी रैम एंड एक सौ अट्ठाईस जी बी इंटरनल स्टोरेज के साथ।
दूसरा वेरिएंट आता है बारह जी बी रैम एंड एक सौ अट्ठाईस जी बी इंटरनल स्टोरेज के साथ, और तीसरा वेरिएंट आता है बारह जी बी रैम एंड दो सौ छप्पन जी बी इंटरनल स्टोरेज का। ये तीन वेरिएंट आपको इस स्मार्टफोन में देखने को मिलते हैं। अब बात करते हैं, जैसे कि मैंने आपको शुरुआत में बताया इसके कुछ स्पेशल फीचर्स की जो कि केवल गेमिंग के लिए ही बने हुए हैं। अब बात करते हैं इसके गेमिंग फीचर की, तो इसमें दोनों ही साइड में आपको एयर कूलर देखने को मिलते हैं, जिसकी वजह से क्या है एक साइड से एयर आती है और दूसरी साइड से एयर जाती है, जिसकी वजह से प्रोसेसर जल्दी ठंडा हो जाता है। अब मैं एग्जांपल के लिए इस वाले स्मार्टफोन में बता दूं कि जैसे ये एक साइड है तो इसमें यहाँ से की साइड एक एयर कूलर दिया हुआ है जिससे हवा अंदर आती है, और दूसरी साइड एक एयर कूलर इधर दिया हुआ है जिससे हवा जाती है, यानी कि एक इधर है तो एक इधर है। अब बात करते हैं इसके कुछ और फीचर्स की, गेमिंग फीचर्स की। तो आपको इसमें एक गेमिंग मोड बटन भी दिया हुआ है जो ऊपर की साइड दिया हुआ है, जिसको ऑन करते ही केवल और केवल ये स्मार्टफोन गेमिंग बीस्ट बन जाएगा। इसमें जितने भी गेम आपने डाउनलोड किए हुए हैं वो आपको सामने प्ले में दिखेंगे और उन केवल उस टाइम पर गेम ही चल सकते हैं और कोई चीज़ इसमें नहीं होगी। तो ये इसलिए किया गया है ताकि आपके गेमिंग एक्सपीरियंस को काफ़ी ज़्यादा बेटर किया जा सके और गेमिंग में हेल्प होगी आपको इससे कि जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया इसमें आपको कूलिंग सिस्टम भी देखने को मिलता है, तो इससे भी आपको गेमिंग करने में काफ़ी ज़्यादा मज़ा आने वाला है। आपको इसमें अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट भी देखने को मिलता है। और मैं आपको बता दूं इस वाले स्मार्टफोन और साइड में जैसा कि ये ऊपर टॉप में आपको गेमिंग बटन भी देखने को मिलते हैं, जिससे आप काफ़ी अच्छी गेमिंग कर पाओगे। अब बात करते हैं इसकी प्राइसिंग की, तो अनफॉर्चुनेटली ये इंडिया में लॉन्च नहीं हुआ है। इसे आप बाहर से यदि इंपोर्ट कराते हो तो लगभग ये छप्पन से साठ हज़ार रुपये के बीच में ये इंडिया में आकर आपके हाथ में आ जाएगा, यानी कि आपके हाथ में आने तक ये स्मार्टफोन छप्पन हज़ार रुपये खर्च कर लगभग करवा सकता है। तो दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो को यहीं खत्म करते हैं। उम्मीद है ये Gaming Phone आपको जरूर पसंद आया होगा। काफ़ी अच्छे अच्छे कलर्स में भी आपको स्मार्टफोन देखने को मिल रहा है। अगर आप इस स्मार्टफोन के बारे में क्या सोचते हो आप उसे कमेंट करके जरूर बता देना। वीडियो अगर अच्छी लगी वीडियो को एक लाइक तो दे ही सकते हो। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर क्लिक कर लेना। मिलते दोस्तों आपसे अगली वीडियो में।